Hey guys welcome to MyOnlineCA. मेरा नाम है देव। आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं how to file the income tax return when you have multiple form 16। जी हाँ, कई बार क्या होता है ना, हम लोग कई मतलब जॉब ना चेंज करते रहते हैं, ठीक है। तो उस केस में क्या होता रहता है, आपके पास में कई सारे Multiple Form 16 होते हैं। अब उस केस में आपको रिटर्न कैसे फाइल करेंगे जानेंगे इस वीडियो के अंदर। वीडियो को शुरू करने से पहले बताना चाहूंगा, अगर आप एक टैक्स एक्सपर्ट की मदद से अपनी रिटर्न फाइल करवाना चाहते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। सो गाइस, पहले बात करते हैं सिचुएशन की, कब आपके पास में Multiple Form 16 होते हैं। तो होता क्या है, जैसे हमारा जो फाइनेंशियल ईयर है वो बेसिकली अप्रैल से मार्च पर चलता है, ठीक है। अब मान लीजिए आपने अप्रैल और मार्च के बीच में अगर जॉब चेंज कर दी तो होगा क्या, आपने छः महीने कहीं और काम किया, छः महीने कहीं आपने दूसरी कंपनी के अंदर काम किया, तो यहाँ पे आपको दोनों कंपनियों से यहाँ पे Form 16 मिलते हैं। अब गाइस, सबसे बड़ी मैं आपको यहाँ पे एक टिप देना चाहूंगा, जब भी आप अपनी जॉब चेंज करते हैं आप क्या कर सकते हैं, अपना जो ओल्ड एम्प्लॉयर है उससे आप Form 16 मांगिए और वो कलेक्ट करके आप अपने नए वाले एम्प्लॉयर को यहाँ पे दे सकते हैं। इससे होगा क्या, आपका जो भी टीडीएस कटना होगा वो प्रॉपर तरीके से कटेगा। वरना होगा क्या, एक Form 16 आपके पास के पुराने एम्प्लॉयर के पास में है और एक Form 16 आपके नए एम्प्लॉयर ने दे दिया, अगर दोनों के अंदर ही अमाउंट जो टैक्स लाइबिलिटी अगर वो मिसमैच हो गई तो आपका यहाँ पे टीडीएस यहाँ पे ज्यादा कट सकता है। तो गाइस, अब मैं आपके सामने यहाँ पे दो सिचुएशन की बात करूंगा। एक सिचुएशन में let suppose क्या हो सकता है कि भाई आपके पास में मान लीजिए दो Form 16 है, ठीक है। तो आप क्या कर सकते हैं, जब भी आप अपने रिटर्न फाइल कराना चाहते हैं तब क्या कीजिए, दोनों Form 16 को लीजिए, उसके अंदर दोनों कॉलम के अंदर जो भी ग्रॉस सैलरी वाला जो कॉलम होता है उसके अंदर जो भी अमाउंट आ रहा है उन दोनों का आप सिंपल टोटल लगा लीजिए। उसके अलावा दोनों के अंदर देखिए कितने अलाउंसेस है, दोनों का टोटल लगा लीजिए। दोनों के अंदर देखिए कितने प्रोफेशनल टैक्स है, दोनों का सिंपली टोटल लगा लीजिए। तो गाइस, आपका जो सैलरी वाला पार्ट है दोनों साइड में, दोनों Form 16 में जो जो चीज दी हुई है एग्जैक्टली उन दोनों को सिंपली यहाँ पे ऐड कर लीजिए। तो गाइस वो कंबाइन होकर आपकी ग्रॉस सैलरी यहाँ पे बन। लेकिन गाइस यहाँ पे आपको ध्यान रखने वाली बात यह है, जो डिडक्शन है वो आपको एक ही बार मिलेगी। मतलब ऐसा नहीं है कि इस Form 16 में पचास हजार रुपए की डिडक्शन यहां दिखा रखी है आपने, पचास की यहां भी दिखा रखी है, दोनों को आपने ऐड कर लिया। आपकी एक्चुअल में जितनी डिडक्शन है आपको केवल वही लेनी है, लेकिन इनकम आपको दोनों की लेनी है। गाइस दूसरे केस में क्या हो सकता है, मान लीजिए आपके पास में Form 16 सिर्फ एक कंपनी का है, मतलब मान लीजिए आपकी ने, आपने जो नई वाली कंपनी ज्वाइन की है वो उसका उसी का सिर्फ आपके पास में Form 16 है, आपने पुरानी कंपनी छोड़ दी है तो आपकी पुरानी जो कंपनी है उसने आपको Form 16 नहीं दिया है। क्योंकि होता क्या है ना, Form 16 जनरली आपको फैब के अंदर मार्च के अंदर मिलता है, ठीक है। अब आपने नई कंपनी पकड़ ली तो मान लीजिए पुरानी कंपनी से आपका कोई भी रिश्ता नाता नहीं है तो उन लोगों ने आपको Form 16 नहीं दिया है, तो कोई भी घबराने वाली बात नहीं है। इस केस में आप क्या कर सकती है, आप सिंपली अपने इनकम टैक्स अकाउंट के अंदर लॉगिन कीजिए। लॉगिन करने के बाद में आप अपना सिंपली फॉर्म 26 एएस चेक कीजिए। कैसे चेक करना है, कई सारे मैं वीडियोस बना चुका हूं, डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक डाल दूंगा। तो आप जब अपना Form 26 एएस चेक करेंगे तो उसमें आप सिंपली देखेंगे आपको दो कंपनियों से यहाँ पे इनकम रिसीव हो रही होगी और दोनों के अंदर हो सकता है कुछ ना कुछ टीडीएस अमाउंट आपका डिडक्ट हो रखा हो। अब गाइस इसी केस के ऊपर यहाँ पे कई लोग मिस्टेक ये करते हैं, होता क्या है जब अपने वो रिटर्न फाइल करते हैं तो उनके हाथ में जो Form 16 होता है उसकी वो यहाँ पे इनकम शो कर देते हैं। फिर उनके पास में कुछ दिनों बाद में यहाँ पे आता है डिफेक्टिव रिटर्न का नोटिस। अब वो डिफेक्टिव रिटर्न का नोटिस क्यों आता है, क्योंकि लास्ट ईयर भी मेरे पास में कई सारी ऐसी Income Tax Return आई थी, वहां पे क्या हुआ था, वहां पे मान लीजिए वो अगर दो कंपनी के अंदर जॉब कर रहे थे तो उन्होंने सिर्फ अपनी एक ही कंपनी की इनकम दिखाई हुई थी। अगर मान लीजिए बाई चांस भी अगर मान लीजिए आप सिर्फ दो तीन महीने की इनकम भी नहीं दिखाते अपनी पुराने वाली कंपनी की, तब भी आपके पास में नोटिस आता है। तो आपको क्या करना है, आपको हमेशा अपना फॉर्म 26 एएस चेक करना है, उसके अंदर अगर दोनों कंपनियां दिखा रही है, दोनों कंपनियों का सिंपल टोटल कीजिए और जो भी ग्रॉस सैलरी वाला जो कॉलम होता है अपना उसके अंदर सिंपली इंसर्ट कर दीजिए। अब गाइस बात करते हैं टैक्स की, टैक्स आपका कैसे कैलकुलेट होगा, तो आपको क्या करना है, सिंपली दोनों Form 16 की सिंपली ऐड जो है आपको इनकम जो है वो यहाँ पे ऐड कर लेनी है। उसके बाद में आपकी जो भी एक्चुअल डिडक्शन है, जैसे आपकी एलआईसी, इंश्योरेंस, इन्वेस्टमेंट, इन सबको एटीसी में से घटा दीजिए। अब आपका जो भी अमाउंट बचा हुआ है, अब होता क्या है ना, अब मान लीजिए अगर आपने जॉब चेंज किया हो तो हो सकता है कुछ अमाउंट का टीडीएस आपकी पुरानी वाली कंपनी ने काटा हो, कुछ अमाउंट का टीडीएस आपका नई वाली कंपनी ने काटा हो, तो एक्चुअल के अंदर आपका जो भी टैक्स बन रहा होगा, ठीक है, उसमें से आप दोनों टीडीएस को यहाँ पे माइनस कर दीजिए। अगर मान लीजिए आपका बेसिकली यहाँ पे अगर टीडीएस ज्यादा कटा हुआ है और आपकी जो टैक्स लाइबिलिटी वो कम आ रही है तो ऑब्वियसली यहाँ पे आपको रिफंड मिल जाएगा। लेकिन लेट सपोज अगर आपका टीडीएस कम कटा हुआ है, टैक्स लाइबिलिटी ज्यादा है, तो आपको चालान के थ्रू यहाँ पे टैक्स पे करना। सो गाइस ये मैंने आपको एक ओवरव्यू दे दिया। अब गाइस आपको Step by Step अपनी रिटर्न आईटीआर 1 में कैसे फाइल करनी है, इसके लिए मैं ऑलरेडी डिटेल वीडियो बना चुका हूं। इस वाले वीडियो की लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, इसमें मैंने Step by Step बताया हुआ है। तो आपको कुछ नहीं करना, अपने दोनों Form 16 की सिंपली कैलकुलेट जो है इनकम कीजिए और उन दोनों को ऐड करते हुए आप आईटीआर 1 के अंदर यहाँ पे शो कर सकते हैं। कई केसेस में ये भी हो सकता है कि मान लीजिए आपके पास में पुरानी कंपनी का जो आईटीआर मतलब फॉर्म जो 16 है वो अगर नहीं भी होता है और फॉर्म मान लीजिए आपका Form 26 एएस के अंदर भी वो चीज़ नहीं दिखा रही है, तो आप क्या कर सकते हैं, आपको सैलरी स्लिप मिलती होगी, आपके बैंक अकाउंट के अंदर वो इनकम क्रेडिट होती होगी, आप सिंपली वहां से आप सिंपली टोटल लगा सकते हो। सो गाइस हमेशा ध्यान रखिएगा, अगर आपने दो कंपनियों के अंदर काम किया है पूरे फाइनेंशियल ईयर के अंदर, तो आपको दोनों ही कंपनियों की यहाँ पे इनकम दिखाना जरूरी है और दोनों ही कंपनी की इनकम ऐड करने के बाद में जो अमाउंट आएगा उसके ऊपर यहाँ पे आपको टैक्स पे करना पड़ेगा। तो guys hope you like this video, please subscribe our channel. अगर आपके कोई भी डाउट्स है कमेंट सेक्शन के अंदर जरूर मेंशन कीजिए। Thank you guys, thank you very.